कि अलो बुर्बान दिस इस अब शेक रायने वेलकम यू लोगों के मूँ पर करारा तमाचा है जो लोग मेरे कमेंट में आके बोलेते कुछ नहीं होगा तो मैं इसे फरजी ग्यान देते हो पहली डेट में एसेप्ट नहीं हो कि रिजेट कर ली जाएगी बिना सरकार के तो उ सब्सक्राइब है जैनके पास अनुभाहों के बहुत जादा काह सकते है उनएसेप्ट होगा नहीं कोई सुनवाई होगी तो यहां पर एक जुटता और मजबूति देखी और बीड़ बंदू की इतनी मजबूती से सरकार के नहां होने के बावजूद भी यहां पर सुना ग चैनल सब्सक्राइब को लिए जगा शाम तक पूरी लेटेस अपटेट आपको मिल जाएगी तो चली वीडियो शुरू करते हैं तो हिश्वेंद्र प्रताप जी की पोस्ट है कि अगली सुनवाई 14 मई यानि 14 मई को अगली सुनवाई है कारण और विस्तित पोस्ट आपको श समय मांगा गया है तो यह तो हर बार होता है विरोधी के पास तो कुछ काम रहता नहीं है अगली डेट मांगते ही मांगते हैं क्योंकि उनको बस यह डिले करना है अगर अगर बात की जाए इस पश्ट रूप से BTC और B8 बंदूओं की अगर बात की जाए और इनकी लीगल पारी यह पतानी क्या कर रहे हैं और उन्होंने फिर से अपना मांगने वाला जो कारेक्रम है शुरू कर दिया है और कुछ ग्यानी लोग इन्होंने वह ऐसा ही बोला है कि ग्यानी लोग फालतु के कारण और अपना अनुभा बतागर बोल रहे थे कि सरकार के बिना या केस नहीं होगा सरकार के बिना केस की पैरविरी भी हुई है और केस एसेप्ड भी हुआ है और कुछ देर सुनवाई भी चली क्योंकि इससे इसमें हमारे हीत सनरच्चित हैं ना कि सरकार के बागी समझ जानकारी के लिए आपको बताता रहूंगा बिल्कुल भी परशान मत्ति किसके बैकाओं में था यह यह कहने का मतलब यह है कि जो लोग ग्यानी पुना बता दो जो ग्यानी पंडित अपने आओं को बता रहे थे बहुत एक्सपिरियेंस होल्डर थे पुरानी क्य चले आते हैं सिंगल बेंच में जीत ये लोग ऐसे लोग है जो इडी जीत क्या आई है आप सभी को पता है और इनके तयारी नहीं है अब देखिए शाम तक लेकिन आप इस पाश रूप से बिलकुल भी परशान मत होईएगा शाम को आपकी पूरी कोट की फाइल के साथ आप से पुना मिलूँगा पूरी अपडेट आपको क्लियर करूँगा बने रेमार साथ मैक्सिम्प शेयर कर दीजिए थेंकी सोमाच